हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं Azad Hind Fauj के थीम सॉन्ग कदम कदम बढ़ाए जा, कदम कदम बढ़ाए जा, खुशी के गीत गाए जा, ये जिंदगी है कौम की, तू कौम पे लुटाए जा। नेताजी subhash chandra bose के कमांड और ड्रम बीट पर जब ये गाना बजता था तो Azad Hind Fauj के वीर जवानों के कदम स्वतः ही भारत माता को आज़ाद कराने के लिए आगे बढ़ते जाते थे। इन वीर जवानों को यह भी पता नहीं होता था कि वो कल की सुबह देख पाएंगे भी या नहीं, फिर भी वो ऐसे आगे बढ़ते हैं मानो इनके बीच अपने प्राणों की आहुति देने की प्रतिस्पर्धा हो। आइए ऐसे महानतम आत्माओं को नमन करते हुए आज की इस शानदार वीडियो की शुरुआत करते हैं। Azad Hind Fauj की स्थापना 1 सितंबर 1942 को सिंगापुर में हुई थी। Azad Hind Fauj की स्थापना का जो श्रेय दिया जाता है वो रास बिहारी बोस को दिया जाता है, लेकिन अगर कैप्टन मोहन सिंह के योगदान को देखा जाए तो वो कम नहीं था। डियर स्टूडेंट, एक स्मॉल अनाउंसमेंट है। मैं अपने यूट्यूब वीडियो पर आधारित अपने telegram channel पर एक प्राइज क्विज कंडक्ट कराता हूं। आप सब इसमें पार्टिसिपेट करके एक हैंडसम अमाउंट प्राइज मनी तथा हमारे यूट्यूब चैनल की सर्टिफिकेट जीत सकते हैं। टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी। आइए टॉपिक शुरू करें। Azad Hind Fauj की स्थापना के बैकग्राउंड के बारे में जानना बेहद ज़रूरी है। 1942 तक द्वितीय विश्व युद्ध अपने चरम पर था। जर्मनी जो है रूस, फ्रांस और ब्रिटेन के कई सारे क्षेत्रों पर जो है कब्जा कर लिया था, उन्हें हरा चुका था। इधर जापान भी काफ़ी अग्रेसिव था और दक्षिण पूर्व एशिया में काफ़ी जो है लीड ले चुका था। दक्षिण पूर्व एशिया में अंग्रेज़ों की कई सारी कॉलोनीज थी, मलेशिया में, सिंगापुर में, थाईलैंड में और मलाया और बर्मा में। इन सभी छोटी-छोटी कॉलोनीज़ पर जापानी अटैक का जो है खतरा मंडरा रहा होता है। अंग्रेज़ों ने भारत से सत्तर हज़ार सैनिक इनको प्रोटेक्ट करने के लिए भेजते हैं। उसी में से एक टुकड़ी कैप्टन मोहन सिंह, कैप्टन मोहन सिंह के नेतृत्व में मलाया भेजी जाती है। लेकिन होता वही है जिस बात का अंग्रेज़ों को डर होता है। जापानीज सेना इन पर अटैक कर देती है और सभी छोटी-छोटी कॉलोनीज़ को एक के बाद एक जीत लेती है। कैप्टन मोहन सिंह को भी बंदी बना दिया जाता है और इन बंदी बनाए गए सैनिकों को जो है प्रिजनर ऑफ वार कहा जाता है। रास बिहारी बोस 1915 से ही जापान में रह रहे होते हैं और वहाँ पे ये भारतीयों को इकट्ठा करके भारत की आज़ादी की मुहिम चला रहे होते हैं। 1942 में ही टोक्यो में इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना करते हैं और वो एक मिलिट्री विंग बनाना चाहते हैं। इसके लिए वो जापान के जो मेजर होते हैं फुजियारा, उनकी मदद से कैप्टन मोहन सिंह से अप्रोच करते हैं और कैप्टन मोहन सिंह को एक आर्मी बनाने के लिए कहते हैं। कैप्टन मोहन सिंह पहले तो नहीं मानते हैं, लेकिन बाद में मान जाते हैं। कैप्टन मोहन सिंह एक आर्मी बनाते हैं, लेकिन बाद में क्या होता है, जापानी सैनिकों से जो है मतभेद हो जाता है। तो जापानी क्या करते हैं, कैप्टन मोहन सिंह को अरेस्ट करके जेल में डाल देते हैं और जो Indian National Army है उसे डिसबैंड कर देते हैं। लेकिन रास बिहारी बोस लगातार प्रयासरत रहते हैं कि Indian National Army को फिर से खड़ा किया जाए और इसी क्रम में 1943 में वो नेताजी सुभाष चंद्र बोस को आमंत्रित करते हैं कि वो सिंगापुर आवें और Azad Hind Fauj की बागडोर अपने हाथों में ले लें। 1943 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस Azad Hind Fauj की कमान अपने हाथ में ले लेते हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस जैसे ही Azad Hind Fauj की कमान अपने हाथों में लेते हैं, Azad Hind Fauj के सैनिकों का आत्मबल सातवें आसमान पर पहुंच जाता है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की लोकप्रियता इतनी ज़्यादा होती है कि वहाँ के सिविलियन भी Azad Hind Fauj में जो है भर्ती हो जाते हैं और वहाँ पे रह रहे सिविलियन जैसे तमिलियंस और बंगालीज क्या करते हैं, Azad Hind Fauj में बहुत ज़्यादा डोनेट करते हैं, चाहे वो गोल्ड देना हो चाहे वो पैसा देना हो, वो हर तरह से Azad Hind Fauj की मदद करते हैं। नेताजी subhash chandra bose Azad Hind Fauj को रीऑर्गेनाइज करते हैं, पुनः जो है संगठित करते हैं और Azad Hind Fauj में सभी धर्म सभी कौम के लोगों को जो है भर्ती करते हैं। उसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी धर्म के लोग होते हैं। Azad Hind Fauj में किसी तरह का भेदभाव नहीं किया जाता है। वहाँ पे अफसरों और जवानों का मेस भी एक ही होता है, जबकि ब्रिटिश इंडियन आर्मी में अफसर और जवानों का मेस अलग होता था, कई सारे भेदभाव किए जाते थे। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने चार ब्रिगेड बनाई। पहली ब्रिगेड का नाम था गांधी ब्रिगेड, दूसरी ब्रिगेड का नाम था नेहरू ब्रिगेड और जो तीसरी ब्रिगेड था उसका नाम था आज़ाद ब्रिगेड। आज़ाद ब्रिगेड से यहाँ तात्पर्य चंद्रशेखर आज़ाद से नहीं बल्कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद से है। और जो चौथी ब्रिगेड का नाम था वो सुभाष ब्रिगेड था। इस तरह से नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने Azad Hind Fauj में चार ब्रिगेड बनाई। और जो सबसे खास बात थी, subhash chandra bose जी ने एक महिला रेजिमेंट भी बनाई जिसका नाम था रानी लक्ष्मी रेजिमेंट और इस रेजिमेंट को लीड कर रही थी कैप्टन लक्ष्मी सहगल, कैप्टन लक्ष्मी स्वामीनाथन, जो कि बाद में प्रेम सहगल से शादी करने के बाद इनका नाम लक्ष्मी सहगल हो जाता है। आज इंडियन आर्मी और हम सब पैरामिलिट्री के जवान जो जय हिंद का सल्यूटेशन करते हैं वो भी Azad Hind Fauj की देन है। Azad Hind Fauj आगे बढ़ती है और बर्मा को क्रॉस करके मणिपुर और इम्फाल में कई छोटी-छोटी लड़ाइयाँ लड़ती हैं और Azad Hind Fauj को इसमें विजय भी मिलती है। Azad Hind Fauj जापानियों की मदद से आगे बढ़ती है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह को जीत लेती है। अंडमान का नाम शहीद द्वीप और निकोबार का नाम स्वराज द्वीप रखा जाता है।
Azad Hind Fauj की एक टुकड़ी M Malik, captain M Malik के नेतृत्व में पहली बार भारतीय सरजमी मणिपुर में पहुंचती है और 1944 में मणिपुर के मोइरांग में पहली बार भारतीय तिरंगे को फहराती है। 1944 में Netaji Subhash Chandra Bose radio broadcasting Azad radio पर गांधी जी से मुखातिब होते हैं और उन्हें जो है राष्ट्रपिता कहकर संबोधित करते हैं। Azad Hind Fauj का जो प्रमुख नारा था जिसे नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिया था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। नेताजी सुभाष चंद्र बोस कहते हैं अपने वीर जवानों को कि चलो दिल्ली, हमें दिल्ली चलना है, वहीं पे ही रुकना है। लेकिन दुर्भाग्य Azad Hind Fauj का था और इस देश का भी था कि 6 अगस्त और 9 अगस्त को अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पर लिटिल बॉय और फैट मैन नाम के दो परमाणु बम गिरा देती है, जिससे जापानी सेना घुटने टेक देती है और 15 अगस्त 1945 को जो है सरेंडर कर देती है, आत्मसमर्पण कर देती है। 18 अगस्त 1945 को हमारे नेता subhash chandra bose जी का भी देहांत हो जाता है एक प्लेन क्रैश ताइवान में। अंग्रेज़ों से लड़ते हुए Azad Hind Fauj के हजारों सैनिक शहीद हो जाते हैं और हजारों सैनिकों को ब्रिटिश सेना पकड़कर जो है दिल्ली लाती है और उनके ऊपर लाल किले पर मुकदमा चलाती है। इनमें प्रमुख होते हैं कैप्टन प्रेम सहगल, कैप्टन गुरबख्श सिंह ढिल्लन और कैप्टन शहनवाज। इन तीनों के ऊपर जो है पहले चरण में दिल्ली के लाल किले पे ओपन रेड फोर्ट ट्रायल होता है, यानी मुकदमा होता है। तीनों भारत के हीरो बन गए होते हैं, हर तरफ इनके नाम की जो है आवाज़ सुनाई देती है और अंग्रेज़ों के खिलाफ लोगों का गुस्सा बहुत ज़्यादा बढ़ चुका होता है। उनका मानना होता है कि Azad Hind Fauj के सैनिकों को छोड़ दिया जाए और कांग्रेस ने भी इनकी लोकप्रियता को देखते हुए एक डिफेंड कमेटी बनाती है, जिसमें जवाहरलाल नेहरू, तेज बहादुर सप्रू, भूलाभाई देसाई जैसे नामी वकील होते हैं जो इन सैनिकों को बचाने का प्रयास करते हैं। और अंग्रेज़ों पे लगातार दबाव जो है बढ़ता जाता है, क्योंकि Azad Hind Fauj और उनके वीर जवानों की लोकप्रियता बहुत ज़्यादा होती है। और इसी का कारण है कि 1946 में रॉयल इंडिया नेवी में खराब खाने की वजह से नेवी के जवान भी विद्रोह कर देते हैं, आर्मी के जवान भी जगह-जगह विद्रोह करते हैं। अब अंग्रेज़ों को लगने लगता है कि भारत में ज़्यादा दिन रुकेंगे तो कोई बड़ा विद्रोह हो जाएगा और बहुत सारे अंग्रेज़ मारे जाएंगे। इनकी लोकप्रियता इतनी ज़्यादा थी कि उस समय एक नारा बुलंद हो गया था कि लाल किले से आई आवाज़, ढिल्लन सहगल सहनवाज। लाल किले से आई आवाज़, ढिल्लन सहगल सहनवाज। और बाद में बहुत जल्दबाजी में अंग्रेज़ों को जो है भारत को आज़ाद करने की घोषणा करनी पड़ी। तो इस तरह से Azad Hind Fauj का जो योगदान रहा भारत को आज़ाद कराने में, वो अभूतपूर्व और अविस्मरणीय है। हमें नेताजी का जो है शुक्रगुजार होना चाहिए। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की याद में भारत सरकार ने कई सारे कार्यक्रम चलाए हैं और नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नाम पे कलकत्ता एयरपोर्ट का नाम नेताजी सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट रखा गया है। और नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जो घर पैतृक आवास एल्गिन रोड कलकत्ता में है, उसमें जो है कलकत्ता मेमोरियल हॉल बनाया गया है। और कलकत्ता मेमोरियल हॉल में जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे हाल ही में जो है विजिट किए थे। और रॉस आइलैंड का नाम बदलकर नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नाम पर कर दिया गया है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय खेल संस्थान जो है पटियाला में बनाया गया है, जो एशिया का सबसे बड़ा प्रशिक्षण केंद्र है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नाम पर हाल ही में जो भारत की पुरानी ट्रेनों में से एक है कालका मेल, उसका नाम बदलकर नेताजी एक्सप्रेस रख दिया गया है। और नेताजी सुभाष चंद्र बोस के जन्म दिवस को जो 23 जनवरी को है, उसे जो है पराक्रम दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई है। आपको हमारी वीडियो कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप हमारे प्राइज क्विज में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो टेलीग्राम की लिंक दे दी जाएगी, आप उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और हमारा जो प्राइज क्विज होता है वो इसी वीडियो बेस्ड होगा, सारे क्वेश्चन इसी वीडियो से पूछे जाएंगे।